RPF RPSF recruitment 2021। नमस्कार दोस्तों, RPF और आरपीएसएफ के नए रिक्रूटमेंट का इंतजार करने वाला अभ्यर्थी जो लगातार इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि कोविड के चलते 2020 में जो रिक्रूटमेंट आने वाला था, जिसमें 18,000 वैकेंसी को आपको मंजूरी दी गई थी, जिसमें RPF और आरपीएसएफ दोनों पदों पर यह रिक्रूटमेंट होने वाला था। आखिर दोस्तों RPF और आरपीएसएफ में क्या बड़ा अंतर होता है और उनकी जो कट ऑफ होती है वो किस प्रकार जाती है, साथ ही इस बार की जो वैकेंसी आएगी उसमें 50% वैकेंसी महिलाओं के लिए रिजर्वेट की गई है। दोस्तों इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। आखिर कौन-कौन से अभ्यर्थी इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे, उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज क्राइटेरिया और सिलेक्शन प्रोसेस है वो इस बार का क्या रहने वाला है, इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताएं। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी जरूर शेयर कर दे। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी बता देता हूं। अगर आप RPF के साथ में अलग भी और कोई रिक्रूटमेंट की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों उन सभी के लिए Current Affairs काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और हम आपके लिए लेके आए जनवरी 2020 से लेकर जनवरी 2021 का Current Affairs टॉप 500 प्रश्नों का संग्रह लेके आए। Railway, SSC, IBPS, UPSC, state police और ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला। अगर ये बुक आप मार्केट से परचेज करते हो तो ये आपको सौ रुपये से कम में नहीं मिलेगी, जबकि दोस्तों हम आपको ऑनलाइन मात्र बीस रुपए में आपको प्रोवाइड कर रहे करा रहे हैं। अस्सी परसेंट की छूट के साथ में आपको ये दी जा रही है। अगर आप इसे अभी परचेज करते हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा। वहां जाके आप जल्द से पेमेंट करके आप इस बुक को खरीद सकते हो। अब यहाँ पर बात करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे होंगे डिफेंस जॉब अलर्ट की ऑफिशियल साइट पे है और यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा डायरेक्टली RPF Constable Recruitment 2021 के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हो RPF Constable Recruitment 2021 18,000 post, physical full detail syllabus के लेकर एजुकेशन क्वालिफिकेशन तक की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होके आएगा। बिल्कुल यहाँ पर आप देख लीजिएगा RPF Constable Recruitment 2021 18,000 post, physical full detail syllabus और एग्जाम डेट से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अब यहाँ पर मैं पूरी जानकारी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर हेलो, यहाँ पर आप देख सकते हो today we will take about recruitment, he issue direct recruitment advertisement from the railway protection force RPF in this recruitment head constable और कांस्टेबल के पदों पर 18,000 ही आपकी ये वैकेंसी आ रही है। और यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ इस बार का जो होगा फॉर्म वो आपका ऑनलाइन अप्लाई होगा। बिल्कुल दोस्तों टोटल बात करें तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स और RPSF railway protection security force है, दोनों में क्या अंतर होता है और अलग अलग इनकी कर, यहाँ पर कट ऑफ रहती है। बिल्कुल मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ नेम ऑफ पोस्ट तो कांस्टेबल आपका पद रखा गया है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो अट्ठारह हज़ार आपकी वैकेंसी रखी गई है और मेल की नौ हज़ार वैकेंसी है और फीमेल की भी नौ हज़ार वैकेंसी है। दोस्तों 2021 में आने वाली आरपीएफ की भर्ती में काफ़ी बड़े बदलाव किए गए। अब यहाँ पर 50 परसेंट वैकेंसी, जितनी भी आपकी वैकेंसी आ रही है उसकी 50 परसेंट वैकेंसी महिलाओं के लिए रिजर्वेट की गई है। और दसवीं पास वाले सभी कैंडिडेट, चाहे वो भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करता हो, आप उस भर्ती के लिए, इस भर्ती प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अब मैं आपको एक छोटा सा अंतर बता देता हूं आरपीएफ और आरपीएसएफ में। बिल्कुल दोस्तों, पिछली भर्ती में भी आपने देखा होगा आरपीएफ और आरपीएसएफ की अलग से वैकेंसी आई थी। आरपीएफ की जो भी वैकेंसी आती है वो आपके जोन के हिसाब से आती है और अलग-अलग जोनों की अलग-अलग कट ऑफ जाती है। जबकि आरपीएसएफ की बात करें, रेलवे प्रोटेक्शन सिक्योरिटी फोर्सेज, ये आपके होती है दोस्तों रिजर्व फोर्स। जी हाँ दोस्तों, रेलवे की रिजर्व फोर्स होती है और ये यहाँ पर जो लाइन होती है रेलवे की पुलिस लाइन, उसमें रहती है और ज़्यादातर इसका मूवमेंट होता रहता है अलग-अलग राज्यों में। जबकि आरपीएफ आप जिस जोन से आप भर्ती होते हैं आपको पूरी जॉब है वो उसी जोन में करनी होती है। जबकि आरपीएसएफ है वो यहाँ पर ऑल इंडिया मूवमेंट करती रहती है। इसकी salary भी अच्छी खासी होती है और इसकी कट ऑफ भी आपसे आप देख रहे होंगे दोस्तों, पिछली भर्ती में भी आपने देखा होगा आरपीएसएफ की कट ऑफ भी आपकी कम गई थी। अब यहाँ पर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बता देता हूं। सबसे पहले जो candidate must be citizen of India, Bharat के किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम age limit है वो आपकी अठारह साल रखी गई है, मैक्सिमम age limit है वो आपकी पच्चीस वर्ष रखी गई है। उसके अलावा एस सी, एस टी और ओबीसी को यहाँ पर एज क्राइटेरिया में छूट दी जाएगी। कितनी कितनी छूट मिलेगी वो भी मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ। S C S T candidate है उनको पाँच साल की छूट दी जाएगी। ओबीसी वाले जो भी कैंडिडेट है नॉन क्रीमिलेयर, तो उन सभी को तीन साल की छूट है वो यहाँ पर आयु में दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख लीजिएगा, a candidate should have pass tenth standard for constable as per notification from the concerned state UT coming under the state regional office to which he is applying such qualification should be from the recognised board. Please read and carefully education qualification. तो इन्होंने बताया है कि आप किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपने दसवीं पास की है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाओगे। वही बात करें तो दोस्तों rpf Constable का जो पे स्केल होता है वो आपका पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ तक है। जो आपका लेवल फाइव है उसके हिसाब से आपको पे यहाँ पर दिया जाएगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया है दोस्तों। जिस जोन से आपने फॉर्म फिलअप किया जाएगा उसी जोन में आपको यहाँ पर आरपीएफ के लिए जॉब मिलेगी। आरपीएसएफ है वो ऑल ओवर इंडिया जॉब है और ऑल ओवर इंडिया ही मूवमेंट आपको करना होता है। वही बात करें सिलेक्शन प्रोसेस किस बार की, तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उनका पीटी और पीएमटी होगा। उसके बाद में दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपका फाइनल मेडिकल करवाया जाएगा। दोस्तों फिजिकल काफ़ी अच्छे लेवल का होता है। उससे पहले हाइट क्राइटेरिया बता देता हूँ। हाइट में काफ़ी ज़्यादा छूट रेलवे में आपको देखने को मिल जाएगी। रेलवे में अगर आप रेलवे पुलिस में जाते हो तो आपको हाइट में काफ़ी अच्छी छूट मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख लीजिएगा जनरल ओबीसी वाले कैंडिडेटों की जो हाइट क्राइटेरिया मिनिमम वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। चेस्ट की बात करें तो 80 से लेकर पिचासी सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। वही एस सी एस टी की बात करें तो एस सी एस टी में आपकी हाइट है वो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपका चेस्ट है वो 76.2 सेंटीमीटर से लेकर 81.2 सेंटीमीटर तक होना चाहिए। वही गढ़वाल, गोरखा, मराठा, डोगरा, कुमायूं और अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उन सभी को हाइट में छूट दी जाएगी। एक सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और चेस्ट आपका 80 से लेकर पिचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। दोस्तों फीमेल के लिए हाइट की बात करें तो फीमेल में जनरल ओबीसी के लिए फीमेल की हाइट है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। एस सी एस टी वाले फीमेल है उनकी हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि गोरखा, कुमायूं और डोगरा और इन सारी जगहों से अगर बिलोंग करते हो तो आपकी हाइट 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो पीएमटी में सबसे पहले बात करें मेल कैंडिडेट की तो 1600 मीटर की रनिंग होगी और यहाँ पर आपको समय दिया जाएगा 5 मिनट 45 सेकंड। काफ़ी हार्ड लेवल का फिजिकल होता है रेलवे पुलिस का और लॉन्ग जंप भी काफ़ी अच्छा है, 14 फीट का लॉन्ग जंप है। वही हाई जंप 4 फीट का आपका होने वाला है। वही कांस्टेबल फीमेल की बात करें तो फीमेल की जो रनिंग होगी वो 800 मीटर की रनिंग होगी, जिसमें 3 मिनट और 40 सेकंड का समय दिया जाएगा। लॉन्ग जंप है वो आपका 9 फीट का होगा, हाई जंप आपका 3 फीट का रहने वाला है। दोस्तों यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन और ऑफिशियल नोटिफिकेशन और न्यूज कटिंग से रिलेटेड अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ जाके आप पूरी डिटेल भी चेक कर पाओगे। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वीडियो के पहले कमेंट में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो रेलवे पुलिस से रिलेटेड हर प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।